हाय फ्रेंड्स, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to my channel Ghar Ka Khana with Noorjahan kitchen. आज हम biryani के chawal Boil करेंगे। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे chawal हमारे Boil हो गए हैं बहुत ही कम वक्त में। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने बासमती chawal ली हूँ, एक किलो 250 ग्राम यानी सवा किलो। इसे हम तीन चार पानी से धोकर 30 से 40 मिनट के लिए भिगा कर रखेंगे, ठीक है। chawal बघारने के लिए हम यहाँ पर लेंगे तीन से चार तेज़ पत्ते, पाँच से छः लौंग, आठ दस काला मिरी, एक बादियान का फूल, तीन चार बड़ी इलायची, छः छोटी इलायची, जावित्री का फूल और दालचीनी के टुकड़े। इन तमाम चीज़ों को हम तेल में फ्राई करेंगे, ठीक है। अब हम यहाँ पर एक बड़ी पतीली लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर हम तेल डालेंगे दो से तीन चम्मच। गैस का फ्लेम फास्ट है। अब हम इसमें हमारे खड़े मसाले डालेंगे। और इसे एक मिनट के लिए अच्छी तरह फ्राई करेंगे, ठीक है। याद रखिएगा, जलाएंगे नहीं, चम्मच से हिलाएंगे। अब एक मिनट हो गया है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। हमारे chawal सवा किलो है तो हम यहाँ पर आठ ग्लास भर के पानी डालेंगे ताकि हमारे chawal अच्छी तरह उबल जाए। हमने chawal भिगाए हैं, आपको याद है। पंद्रह मिनट के बाद हमने बघारने का काम शुरू किया है। छः चम्मच नमक डालेंगे और उसे ढककर उबलने के लिए रख देंगे। आप देख सकते हैं दस मिनट में अच्छी तरह उबाल आ गया है। हमने नमक ज़्यादा इसलिए डाले थे क्योंकि पानी ज़्यादा है और हम पानी निथारेंगे। अब हम इसमें हमारे भिगे हुए chawal चम्मच के इस्तेमाल से अच्छी तरह छन कर, यानी उसका पानी नहीं लेंगे और उसे हम मेरे उबले हुए पानी में डाल देंगे। हमने पूरा chawal डाल दिया है। अब इसमें एक नींबू का रस डालेंगे ताकि हमारे chawal अच्छी तरह छुट्टे-छुट्टे बन जाए। इसे चम्मच से अच्छी तरह ऊपर नीचे हिला देंगे।
आप देख सकते हैं पानी ज़्यादा है चावल से, क्योंकि उबालने के बाद हमें इसे निथारना भी है। अब हम इसे ढककर रख देंगे उबाल आने तक, कम से कम दस मिनट के लिए। आप देख सकते हैं दस मिनट हो गए हैं, हमारे चावल अच्छी तरह उबल गए हैं। पानी है नीचे, आप ये मत समझिए कि पानी सूख गया, चावल अच्छी तरह पक गया है। अब हम इसे निथारेंगे। मैंने यहाँ पर एक छन्नी ली हूँ, उसके अंदर नीचे एक बड़ी पतीली रखी हूँ। अब हम चावल उसी में निथारेंगे। थोड़ा थोड़ा करके आहिस्ता आहिस्ता डालिए, गरम है चावल, छन्नी में से पानी नीचे निकल जाएगा। आप देख सकते हैं। अब हमने इसे एक बड़ी थाली में निकाल लिए हैं। हमारे चावल ज़्यादा हैं, छन्नी में ज़्यादा नहीं रह पाएंगे। इसी तरह हम जितने चावल है उसे पूरी तरह छान लेंगे। गैस का फ्लेम तो हमने पहले ही बंद कर दिया है। आप देख सकते हैं हमारे चावल बहुत ही अच्छे छुट्टे छुट्टे पक गए हैं। अब हम इसे biryani ke liye इस्तेमाल कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कितने जल्दी हमारे चावल उबल गए हैं और बहुत ही आसान तरीका है। तो प्लीज़ आप भी जब भी biryani बनाएंगे तो चावल इसी तरह उबालेंगे, ठीक है। अगर आपको मेरा ये चावल उबालने का तरीका अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि चावल कैसे उबले और कैसे बने, ठीक है। आप मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। मुझे उम्मीद है आप मुझे सब्सक्राइब करेंगे और मेरे चैनल को लाइक भी करेंगे, ठीक है। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।